Hello guys, welcome back to my channel study with Deepa Saini. Guys, आज की जो हमारे ये क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस आपके वाटरफॉल टॉपिक से है और कई बार एग्जामिनर वाटरफॉल से क्वेश्चंस डालता है और बच्चे को ये किसी पर्टिकुलर बुक में भी नहीं मिलता। तो आज की इस वीडियो में हम ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे जो कि जलप्रपात यानी वाटरफॉल से आपके रिलेटेड होंगे। तो ज्योग्राफी की वीडियो है, तो Tgt और Pgt दोनों ही लेवल्स के एग्जाम जो स्टूडेंट हैं उनके लिए ये वीडियो बेस्ट होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आता है कि भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? शिमसा जलप्रपात, हगे होगेन कलक्कल जलप्रपात, कोटासलम जलप्रपात, जोग जलप्रपात। तो आपको याद रखना है जोग जलप्रपात। जो जोग जलप्रपात है वो भारत का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, इसको याद रखोगे। नेक्स्ट आता है विश्वविख्यात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात। देखो जोग का दूसरा नाम यहाँ पर दिख गया, क्या है भाई? गरसोप्पा। ठीक है, क्या है जोग का दूसरा नाम? गरसोप्पा। ठीक, आपको दिख गया है ना गरसोप्पा। तो जोग का दूसरा नाम गरसोप्पा जो जलप्रपात है वो किस राज्य में है? कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, केरल। तो आंसर हमारा हो जाएगा कर्नाटक राज्य में। तो कर्नाटक राज्य में पड़ता है आपका जोग जलप्रपात, जिसका दूसरा नाम गरसोप्पा जलप्रपात भी है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, जोग या गरसोप्पा जो जलप्रपात है इसका नया नाम क्या है? सरदार पटेल जलप्रपात, महात्मा गांधी जलप्रपात, जवाहरलाल नेहरू जलप्रपात, इंदिरा गांधी जलप्रपात। तो देखो जोग और गरसोप्पा वाटरफॉल का नया नाम जो रखा गया है वो है भाई महात्मा गांधी जलप्रपात। तो ये सारे करंट, करंट से क्वेश्चन हो गया, महात्मा गांधी जलप्रपात, अब याद रखना इसको। तो देखो तीन नाम हमने पढ़ लिए हैं, जोग जलप्रपात, गरसोप्पा जलप्रपात और महात्मा गांधी जलप्रपात। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर, जोग जलप्रपात किस नदी पर है? तो भाई जो जोग जलप्रपात है वो किस रिवर पर है? तो वो पड़ता है आपकी शरावती नदी पर, कर्नाटक राज्य में शरावती नदी पर पड़ता है जोग जलप्रपात। तो नियर अबाउट ये आपका दो सौ मीटर, दो सौ पच्चीस मीटर की ऊंचाई से पानी गिरता है यहाँ से। ठीक है, तो I think ये दो सौ पच्चीस मीटर ऊंचा है, फिर भी आप चेकआउट कर लेना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, धुआंधार जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो भाई जो धुआंधार वाटरफॉल है किस राज्य में स्थित है? नर्मदा, ताप्ती, इंद्रावती, चंबल। तो यहाँ पर धुआंधार वाटरफॉल की बात करें तो ये नर्मदा नदी पर है। ठीक है, बहुत ही अपने प्राकृतिक सौंदर्य के लिए फेमस है ये वाटरफॉल और एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि धुआंधार वाटरफॉल किस नदी पर है, तो याद रखना इसका आंसर होगा नर्मदा नदी। नेक्स्ट आता है question guys, question number six, Kapil Dhara जलप्रपात किस नदी पर है? ताप्ती, शरावती, नर्मदा, इंद्रावती। तो आंसर हो जाएगा हमारा नर्मदा नदी पर ही पड़ता है आपका कपिल धारा जलप्रपात। तो कपिल धारा और धुआंधार वाटरफॉल दोनों किस रिवर पर है? आपकी नर्मदा नदी पर, दोनों को याद रखना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवन और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में ये पुट होता है। शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी और कावेरी नदी। तो शिव जो समुद्रम वाटरफॉल है गाइस, ये आपका पड़ेगा कावेरी नदी पर, ठीक है। कावेरी नदी पर पड़ता है शिव समुद्रम जल प्रपात, फेमस है ये वाटरफॉल। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एट, गोकक जलप्रपात किस नदी पर है? कावेरी, ताम्रपर्णी, शरावती और गोकक। तो भाई ये गोकक नदी पर ही है गोकक वाटरफॉल। गोकक वाटरफॉल आपका गोकक रिवर पर ही पड़ता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन और अगेन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में ये आ चुका है Pgt में। हुंड्रू वाटरफॉल निर्मित है स्वर्ण रेखा नदी पर, कावेरी नदी पर, इंद्रावती नदी पर, नर्मदा नदी पर। तो आंसर हो जाएगा हमारा स्वर्ण रेखा नदी पर है भाई आपका हुंड्रू वाटरफॉल। तो आंसर हो जाएगा स्वर्ण रेखा नदी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर जाना जाता है? बरका, बरकाकाना जलप्रपात, चित्रकूट जलप्रपात, रजत प्रपात या केवटी प्रपात। तो आंसर हो जाएगा भैया हमारा चित्रकूट जो प्रपात है इसे आपका नियाग्रा वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है। तो नियाग्रा वाटरफॉल की बात करें तो इसका दूसरा नाम क्या हो जाएगा? चित्रकूट जलप्रपात। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन गाइस, क्वेश्चन नंबर इलेवन, सूची वन और सूची टू को सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर देखें क्वेश्चन, यहाँ पर एक तरफ आपको जलप्रपात दिए गए हैं और दूसरी तरफ आपको नदियों के नाम दिए गए हैं। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हम जोग जलप्रपात, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। जोग जलप्रपात आपकी किस रिवर पर? शरावती नदी पर। तो ए का वन देखना हमें, ए का टू, ए का टू, ए का फोर, तो ये तीनों रॉन्ग हो गए। तो हमारा सीधा एक ऑप्शन ठीक हो गया। तो इस तरीके से आपको एक पता हो तब भी आप ऑप्शन ठीक कर सकते हो। अब दूसरा देखो भाई, जोग जलप्रपात शरावती पर है। नेक्स्ट आता है शिव समुद्रम जलप्रपात। तो शिव समुद्रम जलप्रपात आपकी कावेरी नदी पर है। धुआंधार वाटरफॉल आपकी नर्मदा नदी पर है और गोकक वाटरफॉल आपकी गोकक रिवर पर है। तो ये चारों वाटरफॉल आपको एक ही क्वेश्चन से याद हो गई। नेक्स्ट आता है एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंड्रू किस जगह के पास है? तो देखो मैंने अभी आपको बताया था भाई हुंड्रू जो वाटरफॉल है वो किस नदी पर है? स्वर्ण रेखा नदी पर। और स्वर्ण रेखा नदी से ना एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बनता है, जो कि Pgt और Tgt दोनों में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन ये है कि भारत में कि जो लोहा इस्पात उद्योग है ना, उनको जो पानी है वो किस नदी से मिलता है? तो भाई भारत के जो लोहा इस्पात उद्योग है, जैसे for example Tata iron and steel company, Indian iron and steel company, Visvesvaraya iron and steel company, ठीक है, इन सबको जो पानी मिलता है ना वो स्वर्ण रेखा नदी से मिलता है। इस इस क्वेश्चन को याद रखना। अब क्वेश्चन आता है कि स्वर्ण रेखा नदी बहती किस राज्य में? तो भाई झारखंड राज्य में बहती है। और झारखंड राज्य में जो ये बहती है तो यहाँ पर देखो अब ध्यान से कि एशिया का सबसे बड़ा वाटरफॉल हुंड्रू किस जगह के पास है? रांची, हजारीबाग, जमशेदपुर, बोधगया। बड़े नज़दीक वाले ऑप्शन डाले एग्जामिनर ने, पर आप करोगे झारखंड की कैपिटल रांची को आंसर, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो वाटरफॉल है हुंड्रू वो रांची जगह के पास है, ठीक है, रांची रहेगा इसका आंसर, याद रखना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ स्थित है? तो जो महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट है ना गाइस, ये आपका किस पर स्थित है? जोग प्रपात पे। आंसर क्या हो जाएगा? जोग प्रपात, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गोकक प्रपात किस जिले में स्थित है? जो गोकक जलप्रपात है ये आपका बेलगांव में स्थित है, गोकक नदी पर और बेलगांव में, ठीक है। आई थिंक कर्नाटक में पड़ता है ना बेलगांव, बेलगांव कर्नाटक में ही पड़ता है, तो बेलगांव में है ये गोकक वाटरफॉल, गोकक रिवर पर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राजा रानी, रोरर और रॉकेट ये सभी किससे संबंधित है? कावेरी, कृष्णा, जोग प्रपात, श्रृंगेरी। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा जोग प्रपात। राजा रानी, रोरर और रॉकेट ये सभी के सभी आपके जोग प्रपात से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट आता है गाइस क्वेश्चन, काकोलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में है? काकोलत, नवादा, रोहतास, कटिहार, भागलपुर। तो काकोलत वाटरफॉल की बात करें ना गाइस, तो ये वाटरफॉल आपका पड़ता है नवादा जिले में, ठीक है। वन मिनट, किस जिले में पड़ेगा? नवादा। काकोलत जो वाटरफॉल है वो बिहार के नवादा जिले में है। तो काकोलत वाटरफॉल के बारे में आपको पता चल गया, तो ये वाटरफॉल पड़ेगा भाई आपके नवादा जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सहस्त्र धारा जलप्रपात स्थित है देहरादून, मंसूरी, आपका पंतनगर और श्रीनगर। तो राइट आंसर होगा गाइस हमारा देहरादून, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है। तो हजारों धारों वाला, हजारों धाराओं वाला जलप्रपात भी इसे कहते हैं। और ये एग्जाम में भी पूछा जा चुका है कि हजारों धाराएं ऐसा वाटरफॉल किस राज्य में है, तो उत्तराखंड राज्य में है भाई, और उत्तराखंड के भी देहरादून में, ठीक है, देहरादून जगह पर है सहस्त्र धारा वाटरफॉल। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटीन, नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा जलप्रपात स्थित है? नीलगिरी, जहाँ पर आपके केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य है ना, इन तीनों राज्यों में नीलगिरी पहाड़ियों का विस्तार है और ये भारत के बिल्कुल दक्षिणी भाग में है। तो नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में कौन सा वाटरफॉल स्थित है? जोग, येना, धुआंधार, पायकारा। तो यहाँ पर हम बात करें बिल्कुल साउथ की, तो देखो ये तो नर्मदा पर पड़ता है, ये ना ये शरावती पर पड़ता है, और ये ना वाटरफॉल भी आपका, ये भी नहीं आएगा, तो पायकारा रहेगा इसका आंसर। नीलगिरी के पर्वतीय क्षेत्र में पायकारा वाटरफॉल आपका स्थित है। नीलगिरी से एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि ऐसा, ऐसी कौन सी पहाड़ियाँ हैं जिन पर पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट आपस में मिलते हैं। तो आप देखो साउथ में तो बहुत सारी पहाड़ियाँ हैं, बिल्कुल लास्ट में आपकी इलायची की पहाड़ियाँ हैं, पालनी की पहाड़ियाँ हैं, नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, और भी पहाड़ियाँ हैं साउथ में। बट आंसर हमारा क्या रहेगा कि भाई नीलगिरी की पहाड़ियों पर ही आपके पूर्वी घाट, ये है आपका पश्चिमी घाट और ये पूर्वी घाट, दोनों घाट आपस में आकर मिल जाते हैं। तो आंसर हो जाएगा नीलगिरी की पहाड़ियाँ। तो नीलगिरी की पहाड़ियाँ ही आंसर करना आप।
नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी, इसकी बात करें, देखो शिव समुद्रम जो वाटरफॉल है वो आपकी कावेरी नदी पर, धुआंधार जो प्रपात है वो आपकी नर्मदा नदी पर, सहस्त्र धारा जो प्रपात है वो आपकी बाल्दी नदी पर, गरसोप्पा जो प्रपात है वो कावेरी नदी पर। तो जो गरसोप्पा यानी जोग प्रपात हमारा शरावती नदी पर है कर्नाटक राज्य में, तो ये हमारा सुमेलित नहीं है, बाकी ये सारे करेक्ट है। तो सहस्त्र धारा जो वाटरफॉल आपकी बाल्दी रिवर पर है, उत्तराखंड राज्य, देहरादून जगह का नाम। धुआंधार वाटरफॉल नर्मदा नदी पर, शिव समुद्रम जलप्रपात आपकी कावेरी नदी पर, गरसोप्पा तो मैंने बता ही दिया शरावती पर। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। ये है आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छी लगे देखो भाई थोड़ा शेयर भी किया करो वीडियो को अपने एजुकेशन ग्रुप में, अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट जुड़ सकें, है ना। तो व्यूज़ भी थोड़े बहुत बढ़े, ये क्या पचास साठ व्यूज़ के बीच में ये कहानी अटक कर रह जाती है, फिर बनाने का भी मन नहीं करता। तो कुछ आप भी सपोर्ट कीजिए चैनल को, ठीक है, थोड़ी करो भाई पब्लिसिटी। और हाँ, अब एक चीज़ और, Pgt और नेट ज्योग्राफी का अगर पेड कोर्स लेना चाहती है तो अचीवर्स अकेडमी ऐप ज्वाइन करो। अभी भी ऐसा नहीं है कि टाइम निकल गया है, एच टेट एच टेट तक आपकी अगर आप Pgt कोर्स अभी भी लेते हो ना तो आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी, गारंटी मेरी है। आपके फोर्टी फाइव प्लस नंबर आ जाएंगे आराम से आपके सब्जेक्ट में अगर आप मेरा पेड कोर्स लेते हो तो, ठीक है। और वैसे भी भाई स्क्रीनिंग की अभी पोस्टें निकलने वाली हैं। निम्न में से कौन सा जो युगम है वो सुमेलित नहीं है? तो भाई जोग और कर्नाटक, इसकी बात करें ये बिल्कुल सुमेलित है, ये ठीक है। पापनासम हिमाचल प्रदेश, धुआंधार मध्य प्रदेश बिल्कुल करेक्ट। हुंडरू आपका झारखंड राज्य बिल्कुल करेक्ट। पापनाशम जो वाटरफॉल है वो हिमाचल प्रदेश में, ये आपका सुमेलित नहीं है, बाकी के तीनों बिल्कुल करेक्ट है। तो ये थे हमारे ट्वेंटी क्वेश्चंस। कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye, see you.